हेलो दोस्तों 12 कंपनियों के बारे में बात करेंगे जहाँ पर अक्टूबर के महीने में dividend एक्सपेक्टेड है। अब देखिए, अक्टूबर के महीने में बहुत सारी कंपनियों के क्वार्टर टू के रिजल्ट आएँगे। क्वार्टर टू का मतलब क्या है? जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन तीन महीनों के जो रिजल्ट्स हैं उनको Q2 या क्वार्टर टू का रिजल्ट कहा जाता है। तो ये अक्टूबर और नवंबर के महीने में आने वाले हैं। तो हम इस वीडियो में अक्टूबर के जो रिजल्ट्स हैं, dividend जो एक्सपेक्टेड है, उस पर बात करेंगे। तो देखिए, ये जो वीडियो है हिस्टोरिकल डेटा के ऊपर बेस्ड है। यहाँ पर हमने क्या है, क्या किया है कि दो साल का dividend डेटा को हमने बाहर किया है और पिछले दो सालों से जो कंपनियों ने dividend डिक्लेयर किया है उनको हमने इंक्लूड किया हुआ है दोस्तों। अभी देखिए, वीडियो में ये एक्सपेक्टेड dividend है, तो अभी तक ये ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है। ये तो ये जो वीडियो है ये तो मैं मिड सितंबर में बना रहा हूं हिस्टोरिकल डेटा के बेसिस में, तो आने वाले 15-20 दिनों में कंफर्मेशन आएगा नहीं आएगा तो वो इंपॉर्टेंट ऑफिशियल कंफर्मेशन का वेट हमको करना पड़ेगा। तो देखिए, जो पहला नाम है जिनका हिस्टोरिकली dividend आ रहा है अक्टूबर में, टीसीएस का, और इनफैक्ट टीसीएस का हर क्वार्टर में dividend पिछले कुछ सालों से आ रहा है, क्वार्टर वन, टू, थ्री, फोर। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू के समय में नाइन रुपीस का dividend था। अब आने वाले दिनों में हमको और कुछ क्लैरिटी आएगी। दूसरा नाम है Infosys, उनका हिस्टोरिकली साल में दो बार dividend आता है। पहला dividend यही क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद, जैसे आप लास्ट ईयर देख सकते हैं क्वार्टर टू के समय में एटीन रुपीस का dividend था। 2022 में आप देखिए सिक्सटीन रुपीज फिफ्टी पैसा का dividend था। तो क्वार्टर टू में एक dividend और उसके बाद जब फाइनल रिजल्ट आते हैं अप्रैल के महीने में और फिर एक्स डेट आते आते मई जून भी हो जाता है, तो वो फाइनल dividend रहता है दोस्तों। तो देखते हैं इस बार भी क्या Infosys की तरफ से dividend आता है कि नहीं, जो उनका हिस्टोरिकल डेटा है उसके हिसाब से आ रहा है या नहीं। नेक्स्ट है HCL टेक, उनकी हिस्ट्री भी टीसीएस जैसी ही रही है, हर क्वार्टर में उनके द्वारा भी dividend हमको देखने को मिल रहा है। लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे क्वार्टर टू के समय में ट्वेल्व रुपीस का dividend हमको HCL टेक की तरफ से देखने को मिला था। तीन नाम हुए हैं और नौ नाम आने वाले हैं दोस्तों। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट सूचना, हमारे Telegram ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। वहां पर म्यूचुअल फंड की एनालिसिस शुरू हो चुकी है, लेटेस्ट म्यूचुअल फंड पोर्टफोलियो भी हमने वहां शेयर करना शुरू कर दिया है। लगभग 4600 की एक community है जहां पर regular mutual fund related, business learning, analysis, personal finance, financial freedom related content regularly आते रहते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिलेगी, आप भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है दोस्तों। अगला नाम है, चौथा नाम, हिंदुस्तान यूनिलीवर। लास्ट ईयर आप देख सकते हैं, देखिए रिजल्ट अक्टूबर में ही आते हैं, एक्स डेट आते आते नवंबर महीना हो जाता है। तो लास्ट ईयर एटीन रुपीज का dividend था और अभी फाइनल dividend के कुछ, कुछ महीनों पहले ही डेट गई है 24, तो फोर्टी टू रुपीज का dividend. तो लास्ट ईयर एटीन रुपीज का dividend और 2022 के समय में सेवनटीन रुपीज का dividend था। इस बार देखते हैं कि क्या यही dividend रहता है या कैसा dividend का इस बार कंपनी का स्ट्रेटेजी या फोकस रहता है। अगला नाम है LTTS दोस्तों।
लास्ट ईयर देखिए सेवनटीन रुपीस का dividend था। 2022 में भी देखिए फिफ्टीन रुपीस का dividend था। तो साल में दो बार dividend आता है। एक तो जैसे यही क्वार्टर टू के समय में अक्टूबर में dividend आया था 17 का और फिर थर्टी थ्री रुपीस का अभी अगेन जून महीने में ही आया था। तो टोटल फिफ्टी रुपीस का एलटीटीएस की तरफ से dividend हो रहा है। अगला नाम है asian paints. अगेन साल में दो बार dividend की हिस्ट्री रही है उनकी। जैसे लास्ट ईयर देखिए जो रिजल्ट अक्टूबर में आया था, फिर से मैं रिपीट कर दूं, लेकिन एक्स डेट जो है नवंबर में आ गई थी। फाइव रुपीज फिफ्टीन पैसे का dividend था और अगेन फाइनल जो dividend है अभी कुछ महीनों पहले जून में आया हुआ था। उससे पहले 2022 में भी देखेंगे फोर रुपीज फोर्टी पैसे का dividend था। तो यहां हम देख रहे हैं इंटरिम dividend छोटा अमाउंट हो रहा है, जो फाइनल dividend है वो हमको थोड़ा बड़ा अमाउंट देखने को मिल रहा है asian paints के केस में। अगला नाम है कोफोर्ज। उनकी भी हिस्ट्री रही है साल में चार बार, मतलब क्वार्टरली dividend पेमेंट की दोस्तों। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू के समय में जो dividend था वो नाइनटीन रुपीस का हमको देखने को मिला था। अगला नाम एक और IT sector से टेक महिंद्रा। देखिए लास्ट ईयर जो अक्टूबर में रिजल्ट आए थे ट्वेल्व रुपीस का इंटरिम dividend था और फाइनल dividend अभी जुलाई में ही एक्स डेट गई है, तो टोटल ट्वेंटी एट, टोटल फोर्टी रुपीस का पूरे साल में टेक महिंद्रा की तरफ से dividend है। 2022 में देखेंगे तो एटीन रुपीस का dividend था और थर्टी टू का था, तो टोटल फिफ्टी का dividend था। तो देखिए ये एक और चीज आपको बताता है कि कंपनियों में dividend कम भी हो सकते हैं, क्योंकि dividend बहुत हद तक डिपेंड करते हैं प्रॉफिट्स के ऊपर। अब कंपनी के प्रॉफिट्स पर थोड़ा इंपैक्ट हो जाए तो dividend पर भी इंपैक्ट हो सकता है और वो टेक महिंद्रा का लाइव एग्जांपल है। लेकिन अगर टेक महिंद्रा के रिजल्ट अच्छे आते हैं, कमबैक होता है, तो dividend ज्यादा भी हो सकता है। तो इसीलिए क्वार्टर टू का रिजल्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है जब हम टेक महिंद्रा की बात करेंगे। नेक्स्ट है कोलगेट। उनके केस में भी देखिए इंटरिम dividend ट्वेंटी टू रुपीस का था लास्ट ईयर और 2022 में देखेंगे एटीन रुपीस का हमको dividend देखने को मिला था। और जो फाइनल dividend एक बार आता है वो मई के महीने में एक्स डेट आ रही है जो हमको देखने को मिल रहा है। तो बहुत सारी कंपनियां जो हमने लास्ट में कुछ कंपनियां देखी है जैसे एल टी टी एस या asian paints या टेक महिंद्रा, कोलगेट, साल में दो बार dividend आ रहा है, अक्टूबर के समय में, क्यू टू के समय में और एक फिर क्यू फोर के समय में। नाम इंडिया मतलब निप्पॉन जो एएमसी है उसकी हम बात कर रहे हैं। अक्टूबर में जो dividend था फाइव रुपीज फिफ्टी पैसे का dividend था और इलेवन रुपीज का अभी जून में ही फाइनल dividend आपको देखने को मिला था। 2022 में फोर रुपीज का dividend हमको देखने को मिला था दोस्तों निप्पॉन एएमसी के तरफ से। नेक्स्ट है ICICI Lombard general insurance. Last year October पांच रुपए का dividend था, साल में अगेन दो बार dividend आ रहा है पांच रुपए और अभी जून महीने में छह रुपए का dividend था और अक्टूबर 2022 में देखेंगे फोर रुपीज फिफ्टी पैसे का dividend. तो dividend थोड़ा थोड़ा इंक्रीज हो रहा है जब हम ईयर टू ईयर देख रहे हैं। और आखिरी नाम है साइंट, उनकी तरफ से भी आप देखेंगे ट्वेल्व रुपीज का अक्टूबर में dividend था और फिर फाइनल dividend एटीन रुपीज का, साल में दो बार dividend आ रहा है। तो बहुत सारी कंपनियां हैं जिनकी स्ट्रेटेजी हमको देखने को मिली है कि साल में दो बार dividend आ रहा है, तो यही क्वार्टर टू के समय में, अक्टूबर के समय में रिजल्ट आते हैं, dividend डिक्लेयर होता है और फिर एक्स डेट जो है ये अक्टूबर में या फिर नवंबर महीने में उन लोगों की आ जाती है। और फिर कुछ कंपनियों की स्ट्रेटेजी ऐसी भी है कि हर क्वार्टर में dividend आ रहा है। तो अलग-अलग स्ट्रेटेजी अलग-अलग कंपनियों की देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों ये जो वीडियो था ये हिस्टोरिकल डेटा के बेसिस पे था, जहां पर हमने दो साल का डेटा को एनालिसिस किया, उन्होंने कंसिस्टेंटली dividend दिया है कि नहीं। इस बार का अभी भी ऑफिशियल डेटा आया नहीं है, एक्सपेक्ट हो रहे हैं अगले पंद्रह बीस दिनों में और क्लैरिटी आ जाएगी और कंफर्मेशन आ जाएगा कि उनकी तरफ से इस बार dividend आ रहा है या नहीं आ रहा है। सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा वीडियो को। नेक्स्ट वीडियो में हम पीएसयूज को कवर करेंगे कि कौन से पीएसयूज में अक्टूबर के समय में dividend एक्सपेक्टेड हो सकता है। तो अर्ली फाइनेंशियल AZadi को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जहां पर dividend, passive income, financial freedom, mutual fund analysis related content regularly आते रहते हैं। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।